चिंद्वारा बोना खेरी क्राम पंच्यात कागजों में महिला का पोस्ट मॉटम हो जाता है मैं अभी जिन्दा हूँ कहती है महिला एक महिला की सरक्दर घटना में मौत हो जाती है इसकी बकाईदा पुलिस में रिपोर्ट होती है फिर पंचनामा किया चाता है और उसका पोस्ट मॉटम भी होता है इसके बाद उसको सरकारी तोर पर मिलने वाली राशी भी निकाल ली जाती है लेकिन हैरानी तब होती है जब वही महिला पुलिस की पास पहुचती है इस पूरे मामले में हमारी रिपोर्ट ये बोना खोरी ग्राम पंचयाद की रहने वाली किरन मालविय है जिसे भरोसा नहीं हो रहा कि उसकी मौत हो चुकी है और उसका पोस्ट मौटम भी हो चुका है जैसे ही उसे पता चला उसके परीजन हैरान हो गए बात यही खत्म नहीं ह के नाम से सरकार ने चार लाग की सहायतार राशी भी परिवार को दी दी लेकिन ये राशी परिवार को नहीं बलकी सच्चीव के खाते में डाल दी गई जन्पतपंचयाद से हुए इस कारणा में की बाल हर कोई है महिला का कैना है कि उसे दो बार मारा क्या है दूसरी बार उसका कहना है कि दो साल पहले मा की मौद दिखाए गई तभी दो साल से वह गरिभी रेखा के कार्ड से मिलने वाले अनाज के लिए तरसरा है और उसे नहीं दिया जा रहा है एक्सिडेंट में हमारे पुलिस ने कोई जांच की कुछ आई ने सरे से मिल रही है बाकी हमारे घर में ना पुलिस प्यासासे नहीं किसी चीज की जांच परताल बिल्कुल नहीं होई देखिए हम तो जो प्रकण हमारे कारले में आते हैं उस कारले में जो required दस्ता में बेज हैं उन दस्तावे जुम को के आधार पर ही हम प्रकण स्विक्रट करते हैं ठीके ना, प्रकण में हुन्डीपुरा था ना इस मामले में पुलिस अधिक्षक ने भी जांच के आदिश चारी कर दी है पुलिस अधिकारियों का कहना है कि पहले भी इस क्राम पंच्यायत से तेस लोगों के गलत मृत्यू प्रमान पत्र बनाने के मामले की जांच शदरी है एक और मामला आने से इसकी भी जांच की जाएगी एसपी ने कहा कि किसी को नहीं बक्षा जाएगा फिलहाल खातों से राशी निकाल कर जब्ती बनाई जा रही है उधर जन्पत पंच्यायत की कारेपालन अधिकारी का जवाब भी चोकाने वाला है उनका कहना है कि ऐसे मामले में बहुत एक सत्यपान किया जाता है इसमें क्यों नहीं हुआ इसका पता लगाया जा रहा है उनका ये भी कहना है कि राशी की स्वीकरती के लिए जो कागस जरूरी होते हैं विल लगे हुए थी इसलिए राशी स्वीकरती का प्रकरण बना दिया गया लेकिन राशी सचीव के खाते में कैसे गई इसका जवाब भी नहीं दे पाए एक दिन पहले थाना चोहरई में पुलिस ने 420, 466, 466, 471 और 122 और अनधाराओं में एक अपरात पंजिबद किया है जिसमें स्थानी बोना खेडी पंचायक के सचीव और उसके साथियों के द्वारा कुछ हितकराईयों के नाम पर पैसे अपने खातों में ट्रांसफर्टर वाले निसमंदी समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ था इससदर्ण में आज जो एक नई बात सामने आयी है उसके अनुसार एक महिला जिसके नाम से राशी विगत अपराव में भी आहरिट करने की बात सामने थी तो उसके एक्सिडेंट होने और एक्सिडेंट में मृत्यू होकर उसके घटना करम में एक FIR दर्ज होना और उसके PM रिपोर्ट इत्यादी का आधार लेकर इसके नाम से प्रथक से राशी आहरित करने की बात सामने आई है अभी तक की जांच में ऐसी कोई F.I.R. समंदित ठाने में दर्ज होना नहीं पाया गया है अथाथ इसमें भी काविजों के साथ हेर फेर किया गया है पुलिस अपरात की जांच कर रही है और जांच में तमाम साक्षों को भी एकत्रित किया जा रहा है बॉना खोरी में लगातार सामने आ रहे इस तरीकी की मामने से साफ है कि जांच आगे हुई तो बड़ा स्कैम सामने आएगा उधर जिला परशासन ने तमाम पंचयायत की रिकॉर्ड खंगान ने शुरू कर दिये है कि कही इस तरह की गरबडिया और तो जगह पर नहीं की गई बहरहाल प्रकरन सामने आने की बाद जिन पर पंचयाय की अफसर सक्ति में है जांच के दाइरे में आने वाले इन अफसरों की होशुड़ी हुए है कारवाई किस पर और कब होगी इसका इंतिजार किया जा रहा है बीसियन न्यूस के लिए चिन्दवाडा से चंदरशेकर शक्रवार की रिपोर्ट